सब्सक्राइब आपको याद होगा एक या दो दिन कबल जिला डोड़ा की तैसिल मरमद की सड़कलबर पैंचाइट से हमें एक फोन कॉल मौसूल हुई उस पैंचाइट के लोगों का ये कहना था कि वहाँ पर वाटर पाइपलाइन पुरानी दिशा में ना ले जाते हुए उसे एक नई दिशा दी जा रही थी जिस पर मजगूरा पैंचाइट के लोगों ने महकमा जलशक्ती के खिलाफ नारबाजी भी की थी और वहाँ पर जो वाटर मैन है उनके बारे में भी ट्रांसफर का मुतालबा किया था कि वो शक्स वहाँ पर काम ठीक नहीं करता है ये रिपोर्ट करने के ठीक एक दिन बाद आज मुतालका महकमा के जेई और एडबली वहाँ उस पेंचाइत में मौका पर पहुंचे और उसके बाद हमें एक फोन कॉल फिर मौसूल हुई वहाँ के मुकामी लोगों ने हमें फिर से फोन कॉल किये कि आप यहाँ पर आ जाएए और मुतालका महकमा के यहाँ पर कुछ उहदिदार आए है मैं जब वहां पर गया उसके बाद हमने वहां पर देखा कि हालात क्या है और मुतलका महकमा के AW सहाब से जब हमने बात की मुतलका महकमा के AW सहाब ने वहां पर वो पानी का जो मसला है वो हल कर दिया आप देखिए ये रिपोर्ट के मुतलका महकमा के एडबली का इस वारे में क्या कहना है? जिसमें किसी को पानी नहीं मिल रहा है उसके लिए सेपरेट इंस्ट्रक्शन दे दी गई है थाकि उनको भी पानी चले जाए और जो इनका अपना इशू था वो भी कोई प्राब्लम ना रहे उसी साफ से सारा सिर्ण के एक और इस वी बात हुए था जो अभी बात हुए थी एक ऐसी बात करी है कि अगर इनको किसी स्टाफ के साथ कोई दिक्कत है ठीक है हमारी कोशिश यही रहेगी उसके साथ इनको दुबारा दिक्कत ना रहे क्योंकि अगर हम ट्रांसफर करते रहेंगे एक जगे से दूसरी जगे दूसरी जगे तीसरी जगे वो हल नहीं है हल य अभी आपने देखा और सुना कि AW साब ने इस बारे में क्या कहा ये जो पानी का मसला है इनका ये हल हो चुका है अब मामला रहता है ट्रांसफर का कि लोगों का मुतालबा था कि इस मुतलका जो महकमा का यहां वाटर मैं है उसको यहां से ट्रांसफर किया जाए और इनको एक और वहां पे वाटर मैं दिया जाए इस विशे पे भी आपने खुद सुना कि AW साब ने क्या कहा इसी के साथ देजे इजाज़त खुदा हाफिज